नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज के टॉपिक में हम आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में Electricity Bill कैलकुलेट कैसे करते हैं इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक टेबल को डिजाइन किए हैं, जहाँ पे मैंने ले लिए कुछ consumer ID, consumer name, previous meter reading, current meter reading, units, rate per unit और नेट अमाउंट। तो हमको यहाँ पे यूनिट्स निकालना है और उनका अमाउंट भी निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे यूनिट्स निकाल लेते हैं। उसके लिए सबसे एक इजी फार्मूला यूज़ कर लेना है। इसके लिए करना पड़ेगा आपको equal current reading minus previous reading, current reading minus previous reading. उसके बाद एक बार एंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सब सेल में फॉर्मूला को नीचे तक ड्रैग कर देना है। जैसे ही ड्रैग कर देंगे तो देखिए यहाँ पे सब कंज्यूमर आईडी का यूनिट्स निकल गया है। उसके बाद हमको यहाँ पे निकालना पड़ेगा rate per unit. Rate per unit के लिए आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक टेबल को अपने से डिजाइन किया है, जहाँ पे मैंने कुछ यूनिट फिक्स कर लिए और उसका कॉस्ट भी फिक्स कर लिए। मैं अपने हिसाब से ये फिक्स किया हूँ, आप अपने हिसाब से फिक्स कर लीजिएगा यूनिट और उनका कॉस्ट। तो यहाँ पे स-, मैं यहाँ पे इफ फार्मूला का यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ, तो चलिए यहाँ पे इफ फार्मूला को अप्लाई करते हैं। इसके लिए करेंगे equal if equal if bracket open, unit को सेट कर लेंगे, लेस देन इक्वल 100, फिर देंगे कॉमा, कोटेशन के अंदर लिखेंगे 2.4, कोटेशन क्लोज, फिर कॉमा। यहाँ पे मैं किया हूँ अगर एक सौ रुपीज़ या तो उससे कम रहेगा तो यहाँ पे अप्लाई होगा टू रुपीज़ चालीस पैसे, तो फिर कॉमा दे दिए। उसके बाद फिर करेंगे इफ ब्रैकेट ओपन, फिर यूनिट को सेट कर लेंगे लेस देन इक्वल 200 कॉमा 200 के लिए यहाँ पे अप्लाई करेंगे 3.40, कोटेशन के अंदर करेंगे 3.4, कोटेशन क्लोज, फिर कॉमा, फिर यहाँ पे करेंगे इफ ब्रैकेट ओपन, उसके बाद फिर यहाँ पे यूनिट को सेट करेंगे, उसके बाद कॉम, उसके बाद देंगे लेस देन इक्वल, यहाँ पे करेंगे 300, 300 कॉमा, कोटेशन के अंदर करेंगे 5 रुपीज़, 5 कोटेशन क्लोज, फिर कॉमा, उसके बाद यहाँ पे करेंगे फिर इफ ब्रैकेट ओपन। अब यहाँ पे देंगे ग्रेटर देन, क्योंकि यहाँ पे पहले यूनिट को सेट कर लेते हैं, यूनिट सेट कर लिए। अब यहाँ पे देंगे ग्रेटर देन, क्योंकि यहाँ पे मैं लिखा हूँ एबव के 300 के एबव रहेगा तो रहेगा सेवन रुपीज़। तो यहाँ पे करेंगे इक्वल 300 कॉमा कोटेशन के अंदर करेंगे seven rupees and four times bracket को क्लोज कर देंगे, देन एंटर। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो एक सौ रुपीज़ जो एक सौ यूनिट्स है उसका यहाँ पे रेट आ गया 2.40, जो यहाँ पे मेरा है टेबल पे। तो ये फॉर्मूला को मैं नीचे तक ड्रैग करके सबका यूनिट रेट निकाल लूँगा। तो यहाँ पे देखिए आ गया है। अब नेट अमाउंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, नेट अमाउंट के लिए करना पड़ेगा equal units into rate, then enter कर देना है। फॉर्मूला को नीचे तक ड्रैग करके सब सेल को फिलअप कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो रेट पर यूनिट का अमाउंट है वो यहाँ पे आ गया है और जो नेट अमाउंट है सब यहाँ पे आ गया है। तो दोस्तों ये था एक सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में Electricity Bill कैलकुलेट कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ऐसे और वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय।